आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले एक अपील। देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवाओं से आग्रह है कि टीका ज़रूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक ना हो, घर से बाहर ना निकलें और सुरक्षा के तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ़ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। अब इस बुलेटिन के समाचार, सबसे पहले मुख्य समाचार। शिक्षा में गुणवत्ता और स्कूलों में प्रवीणता जैसे विषयों पर केंद्रित शिक्षक पर्व समारोह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करेंगे। प्रदेश में 17 सितंबर को चलाया जाएगा कोविड वैक्सीनेशन का महाअभियान। बंगाल की खाड़ी में हवा के कम दबाव बन जाने से पूरे प्रदेश में मानसून सक्रिय और टोक्यो में पैरालंपिक खेल संपन्न हुए। भारतीय दल का रहा शानदार प्रदर्शन। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार को सवेरे 11 बजे शिक्षक पर्व संगोष्ठी को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित करेंगे। वे इस अवसर पर शिक्षा क्षेत्र में कई प्रमुख पहल का शुभारंभ करेंगे। प्रधानमंत्री सुनने में अक्षम व्यक्तियों के लिए भारतीय संकेत भाषा डिक्शनरी, दृष्टि बाधित व्यक्तियों के लिए श्रव्य पुस्तकों और सीबीएसई के स्कूल क्वालिटी एश्योरेंस तथा असेसमेंट फ्रेमवर्क की भी शुरुआत करेंगे। वे स्कूल विकास के लिए शिक्षा स्वयंसेवकों, दानकर्ताओं और कॉरपोरेट सामाजिक ज़िम्मेदारी में योगदान करने वालों की सुविधा के लिए निपुण भारत तथा विद्यांजलि पोर्टल के वास्ते निष्ठा शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ भी करेंगे। शिक्षक पर्व 2021 का विषय है गुणवत्ता और संधारणीय स्कूल, भारत में स्कूलों से प्रवीणता। इस आयोजन से न केवल सभी स्तर पर शिक्षा की निरंतरता सुनिश्चित करने के लिए नवाचार, बल्कि देश भर के स्कूलों में गुणवत्ता सुधार, समग्र अभ्यास और संधारणीयता को भी प्रोत्साहन मिलेगा। इस अवसर पर केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री भी उपस्थित रहेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि वैक्सीन के प्रथम डोज से वंचित रहे नागरिकों को इस महीने के अंत तक शत प्रतिशत वैक्सीनेट किया जाए। उन्होंने कहा कि आगामी 17 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस पर प्रदेश में वैक्सीनेशन का महाअभियान भी चलाया जाएगा। श्री चौहान ने कहा कि वैक्सीनेशन कार्य में लगातार गति बनाए रखें, जिससे नागरिकों को प्रथम डोज के साथ वैक्सीन का दूसरा डोज भी समय पर लग जाए। मुख्यमंत्री कल मंत्रालय में प्रदेश में कोरोना की स्थिति और व्यवस्थाओं की समीक्षा कर रहे थे।
श्री चौहान ने कहा, जन जागरूकता की गतिविधियाँ लगातार चलाई जाए और नागरिकों को कोरोना संक्रमण के प्रति सजग और सतर्क किया जाए। राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने कहा है कि भावी पीढ़ी निर्माण के केंद्र आंगनवाड़ी और प्राथमिक विद्यालय होते हैं। ज़रूरी है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका आम बोलचाल की भाषा में मातृ शिशु स्वास्थ्य के प्रति जागृति बढ़ाए। बच्चों में अच्छी आदतें डालने के लिए प्रेरित और प्रशिक्षित करे। राज्यपाल श्री पटेल मध्य प्रदेश बाल कल्याण परिषद की वर्चुअल बैठक को आज राजभवन से संबोधित कर रहे थे। बैठक में परिषद के उपाध्यायगण, पदाधिकारी और कार्यकारिणी के सदस्य मौजूद थे। राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने परिषद को बालक बालिकाओं को शौर्य पुरस्कारों से सम्मानित करने की पहल करने के लिए कहा है। उन्होंने बच्चों की प्रतिभा को प्रदर्शन के अवसर उपलब्ध कराने के प्रयासों की ज़रूरत बताई। कहा कि बच्चों में असीम संभावनाएँ छुपी होती हैं, उन्हें निखारने और उचित दिशा दर्शन की ज़रूरत है। इस कार्य में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका और प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षकों की महत्वपूर्ण भूमिका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस महीने की 26 तारीख को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों से अपने विचार साझा करेंगे। यह इस मासिक रेडियो कार्यक्रम की इक्यासीवीं कड़ी होगी। प्रधानमंत्री ने उन विषयों पर लोगों के विचार आमंत्रित किए हैं, जिन पर उन्हें अपने कार्यक्रम में चर्चा करनी चाहिए। लोग अपने विचार नमो ऐप या माई जीओवी ओपन फोरम पर साझा कर सकते हैं। वे टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य पर फ़ोन कर हिंदी या अंग्रेज़ी में प्रधानमंत्री के लिए संदेश रिकॉर्ड भी करवा सकते हैं। इसके लिए फ़ोन लाइन इस महीने की 24 तारीख तक खुली रहेगी। इसके अलावा एक नौ दो दो पर मिस्ड कॉल देकर एसएमएस से प्राप्त लिंक को फॉलो कर सीधे प्रधानमंत्री को सुझाव भेजे जा सकते हैं। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
आगामी तीन चार दिनों में राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के कई जिलों में मानसून की गतिविधियाँ फिर बढ़ सकती हैं। मौसम केंद्र ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना को देखते हुए राज्य के कई शहरों में भारी बारिश हो सकती है। पिछले दो दिनों से हो रही हल्की बारिश से राज्य के कई जिलों में औसत बारिश रिकॉर्ड की गई, वहीं तापमान में भी गिरावट आई। आज राजधानी भोपाल में दिन भर बादल छाए रहे और शाम को बारिश हुई। कभी धूप और कभी वर्षा के चलते संक्रामक बीमारियों का प्रभाव बढ़ गया है। मौसम केंद्र ने अगले 24 घंटे में धार, बैतूल, हरदा में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है।
टोक्यो में आज पैरालंपिक खेलों का समापन हो गया। समापन समारोह में निशानेबाज अवनी लखेरा भारतीय दल की ध्वजवाहक बनी। 24 अगस्त को शुरू हुए पैरालंपिक खेलों के आखिरी दिन आज भारत ने बैडमिंटन में एक स्वर्ण और एक रजत पदक जीतकर शानदार प्रदर्शन किया है। पुरुष सिंगल्स में कृष्णा नागर ने फाइनल में हांगकांग के मान काई चू को हराकर स्वर्ण देश के नाम किया। इससे पहले गौतम बुद्ध नगर के जिला अधिकारी सुहास यथिराज ने रजत पदक जीता। भारत ने पाँच स्वर्ण और आठ रजत और छह कांस्य सहित कुल उन्नीस पदक जीतकर अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारतीय खेलों के इतिहास में तोक्यो पैरालंपिक का हमेशा एक विशिष्ट स्थान रहेगा। श्री मोदी ने एक ट्वीट श्रृंखला में कहा कि ये खेल प्रत्येक भारतीय को हमेशा याद रहेंगे और पीढ़ियों को खेलों के प्रति प्रेरित करेंगे। उन्होंने कहा कि भारतीय दल का प्रत्येक सदस्य चैंपियन है और प्रेरणा का स्रोत है। प्रधानमंत्री ने कहा कि तोक्यो पैरालंपिक में भारत ने अब तक के सबसे अधिक पदक जीते हैं, जिससे भारतीयों का हृदय उत्साह से भर गया है। अगले पैरालंपिक खेल पेरिस में होंगे। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के दूसरे चरण के अंतर्गत देश के एक करोड़ निर्धन परिवारों को निःशुल्क गैस कनेक्शन प्रदाय किए जाएँगे। योजना में मध्य प्रदेश के नौ लाख निर्धन परिवार भी लाभान्वित होंगे। प्रमुख सचिव खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति तथा उपभोक्ता संरक्षण श्री फैज अहमद किदवई ने बताया कि योजना के अंतर्गत नवीन गैस कनेक्शन जारी किए जाने पर समस्त पात्र हितग्राहियों को डिपॉजिट फ्री गैस कनेक्शन मिलेंगे। इसके साथ ही प्रथम रिफिल एवं गैस चूल्हा भी निःशुल्क दिया जाएगा। प्रमुख सचिव श्री किदवई ने बताया कि उज्ज्वला योजना के अंतर्गत ऐसी वयस्क महिला गैस कनेक्शन प्राप्त करने के लिए पात्र होंगी, जो गरीब गृहस्थी से संबंध रखती हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने प्रख्यात चित्रकार प्रोफेसर राजाराम के सम्मान में राजाराम रूप ध्वनि कला दीर्घा का आज भोपाल में उद्घाटन किया। गुना में सात सितंबर को रोज़गार मेला आयोजित किया जा रहा है, जिसमें निजी कंपनियाँ योग्य उम्मीदवारों का रोज़गार के लिए चयन करेंगी। मुख्यमंत्री ने झाबुआ ज़िले के पेटलावद में एक ट्राली पलटने से तीन व्यक्तियों की असामयिक मृत्यु पर दुख व्यक्त किया है। इस दुर्घटना में दस लोगों के गंभीर रूप से घायल होने का समाचार है। प्रदेश के वन मंत्री कुंवर विजय शाह ने आज जबलपुर दौरे में राज्य वन अनुसंधान संस्थान में आयोजित औषधीय पादप कृषक सम्मेलन को संबोधित किया। सागर के जेसीनगर में कल लवकुश जयंती मनाई गई। इस अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में परिवहन एवं राजस्व मंत्री गोविंद सिंह राजपूत शामिल हुए। इस दौरान शहर में एक शोभा यात्रा निकाली गई। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। शिक्षा में गुणवत्ता और स्कूलों में प्रवीणता जैसे विषयों पर केंद्रित शिक्षक पर्व समारोह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करेंगे। प्रदेश में 17 सितंबर को चलाया जाएगा कोविड वैक्सीनेशन का महाअभियान। बंगाल की खाड़ी में हवा के कम दबाव बन जाने से पूरे प्रदेश में मानसून सक्रिय और तोक्यो में पैरालंपिक खेल संपन्न हुए। भारतीय दल का रहा शानदार प्रदर्शन। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।